दोस्तों, स्वागत है आपका N V Education में। तो आज हम सीखेंगे केमिकल इक्वेशंस के बारे में कि हम केमिकल इक्वेशन को कैसे लिखते हैं, ठीक है, लिखने का तरीका क्या है और केमिकल इक्वेशन होता क्या है, इन सब के बारे में इस वीडियो में मैं जानकारी दूंगा। तो चलिए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले मैं एक एग्जाम्पल लेकर के आपको बताने की कोशिश करता हूँ कि केमिकल इक्वेशंस क्या होते हैं और उनको लिखने का तरीका क्या है, ठीक है। तो एग्जाम्पल में एक मैग्नीशियम है, मैग्नीशियम का रिबन है जिसको ऑक्सीजन के प्रेजेंस में जलाया जा रहा है। मतलब मैग्नीशियम के एक धागे को हवा में वायु की उपस्थिति में जलाते हैं। तो जलाने के बाद ये जो मैग्नीशियम है ऑक्सीजन के साथ प्रतिक्रिया यानी रिएक्शन करके हमें एक प्रोडक्ट देता है जिसे हम कहते हैं मैग्नीशियम ऑक्साइड। अब ये जो सेंटेंस आपको लिखा हुआ दिख रहा है कि जब मैग्नीशियम रिबन को ऑक्सीजन में जलाया जाता है तो ये बदल जाता है मैग्नीशियम ऑक्साइड में, ये एक सेंटेंस के फॉर्म में लिखा है। इसे हम एक केमिकल रिएक्शन के फॉर्म में लिख सकते हैं, ठीक है। ये तो बोलने का तरीका हो गया। अब हमें अगर लिख करके छोटे फॉर्म में किसी को रिप्रेजेंट करना हो तो उस रिप्रेजेंट करने के तरीके को हम कहते हैं केमिकल इक्वेशन। इक्वेशन के बारे में आपने मैथ में जरूर पढ़ा है। मैथ में जैसे a plus b equal to c, इस तरह की चीज़ें, ये सारी चीज़ें क्या होती हैं, इक्वेशंस के फॉर्म में होती हैं। तो वैसे ही केमिस्ट्री में हम केमिकल्स को इस तरह के फॉर्म में लिख करके केमिकल इक्वेशन बनाने की कोशिश करते हैं, ठीक है, ताकि हमें छोटे से तरीके में, छोटे से जगह में चीज़ें समझाने में आसानी हो। तो यहाँ पे देखिए एक बड़ा सा सेंटेंस लिखा है जिसको कि छोटे फॉर्म में यहाँ पर लिख करके दिखाया गया है, ठीक है। तो इसको कहते हैं वर्ड इक्वेशन। क्या कहते हैं इसको? Word equation. Word equation क्यों? क्योंकि यहाँ पे हमने वर्ड्स लिए हैं, जैसे कि मैग्नीशियम और ऑक्सीजन, इन दोनों का जब रिएक्शन हुआ तब हमें क्या मिला, मैग्नीशियम ऑक्साइड मिला। अब यहाँ पर दो बातें हैं कि इस तरफ क्या है, यहाँ पे लेफ्ट हैंड साइड का और एक इस तरफ राइट हैंड साइड का चीज है, ठीक है, और बीच में एक एरो दिया हुआ है। यहाँ पे इक्वल कहीं कहीं पर दिया रहता है, कहीं एरो दिए रहते हैं और भी सिंबल्स होते हैं, मैं आगे आपको बताऊंगा। तो यहाँ पर एरो सबसे पहले जानते हैं कि इस एरो का क्या सिग्निफिकेंस है, क्या इंपॉर्टेंस है। ये एरो दिखाता है कि इक्वेशन का डायरेक्शन किस तरफ है, मतलब क्या मिला रहे हैं और मिलकर के क्या बन रहा है। तो एरो का डायरेक्शन देख रहे हैं, लेफ्ट से राइट के तरफ होता है, यहाँ पे है, यानी कि लेफ्ट के तरफ जो सारी चीजें हैं वो रिएक्ट कर रही हैं और राइट के तरफ जाकर के हमें प्रोडक्ट दे रही हैं, ठीक है, रिएक्शन होने के बाद। अच्छा, अब हम हमेशा लेफ्ट हैंड साइड की तरफ उन चीजों को लिखते हैं जो रिएक्शन करेंगी, ठीक है, और राइट हैंड साइड की तरफ हम उसको लिखते हैं जो रिएक्शन होने के बाद प्रोडक्ट हमें मिलेगा।
तो लेफ्ट हैंड साइड की तरफ जो भी चीजें हम लिखेंगे उसको कहते हैं रिएक्टेंट्स, ठीक है। और राइट हैंड साइड की तरफ जो चीजें हम पाते हैं उसे कहते हैं प्रोडक्ट। ओके, होप आपको ये समझ में आया होगा कि हम कैसे लिखते हैं, लिखने का तरीका क्या है। अब बात आती है कि क्या कोई और तरीका है इस चीज को लिखने का, क्या कोई छोटा और छोटा फॉर्म है। जैसे हमने यहाँ पे क्या देखा कि एक तरफ मैग्नीशियम लिखा है, फिर ऑक्सीजन लिखा है, ये बड़े बड़े वर्ड्स लिखे हैं, फिर एक प्रोडक्ट मैग्नीशियम ऑक्साइड लिखा है। क्या हम इसको और छोटे तरीके से लिख सकते हैं? तो लिखने का तरीका और भी है, वो क्या? तो देखिए, अब Chemical Equation को लिखने के जो सबसे प्रिसाइज और जो सबसे छोटा तरीका है उसे कहते हैं हम लोग ये, ठीक है, Chemical Equation. वर्ड के फॉर्म में नहीं, किस फॉर्म में? केमिकल फॉर्मूला के फॉर्म में। ओके, अब केमिकल फॉर्मूला क्या होता है? तो आपने पीरियोडिक टेबल में बहुत सारे प्रोडक्ट्स, बहुत सारे एलिमेंट्स के बारे में जानकारी ली है, पढ़ा होगा, ठीक है। तो उसमें मैग्नीशियम को शॉर्ट फॉर्म में Mg लिखा जाता है, ऑक्सीजन को शॉर्ट फॉर्म में O लिखा जाता है, और यहाँ पे इन दोनों को मिला करके जो बना, वो क्या है? मैग्नीशियम ऑक्साइड, जिसका केमिकल फॉर्मूला होता है MgO, ठीक है। अच्छा, तो यानी कि तरीका क्या हो गया कि हम वर्ड्स ना यूज करके क्या यूज करें, केमिकल फॉर्मूला यूज करें, जो कि हमारे रिएक्शन को और ज्यादा अच्छा और ज्यादा छोटा बना देगा, ठीक है। तो जैसे यहां पर क्या लिखा है, Mg plus O2 और एरो देकर के दिया है MgO, ठीक है। यानी यहाँ पे ये क्या है, मैग्नीशियम, ये क्या है, ऑक्सीजन। जब इन दोनों ने रिएक्ट किया तो रिएक्शन होकर के प्रोडक्ट हमें क्या मिला, मैग्नीशियम ऑक्साइड मिला। लेफ्ट हैंड साइड की तरफ का चीज रिएक्टेंट्स कहलाता है और राइट हैंड साइड की तरफ का चीज प्रोडक्ट कहलाता है। तो ये है केमिस्ट्री में Chemical Equation लिखने का तरीका। अब ये इक्वेशन जो है वो बैलेंस्ड इक्वेशन नहीं है। अब बैलेंस्ड इक्वेशन क्या होता है, वो कैसे बैलेंस करते हैं, ये सारी चीजें मैं आपको अगले वीडियो में बताऊंगा। तो इस तरह के इक्वेशन को जो कि अभी तक बैलेंस नहीं है, इसको कहते हैं स्केलेटल इक्वेशन, ठीक है। एक ढांचा है, हाँ, एक क्या है, ढांचा है जो कि बैलेंस्ड अभी नहीं है। अब जब हम इसे पूरी तरह से बैलेंस कर देंगे तो वो एक होगा बैलेंस्ड Chemical Equation. तो जो बैलेंस करने का तरीका है वो मैं अगले वीडियो में बताऊंगा। अभी के लिए आशा करता हूं कि आपको Chemical Equation क्या होता है, लिखते कैसे हैं इसको, वो समझ आ गया होगा। ओके, तो बाय बाय, टेक केयर, मिलते हैं अगले वीडियो में।